गुड मॉनिंग दोस्तों सुबा के छे बत चुके हैं और आपकी जिरो लेबल की गड़की क्लास हुरो चुकी है आप लोग ध्यान से देखिएगा और इस क्लास को लाइश तक देखिएगा और हाँ क्लास को लाइक करना नहीं बूलिएगा यह जो मैं सिर्फे हाथ रखके ख खतम हो जाएगी तो अपने दोस्तों में जरूर सेर करिएगए इसके बाद च्छी बचकर 45 मिनट शे आपकी इंगलेफ की क्लास होगी उसके बाद आपकी फिर inspirat की क्लास होगी उसके बाद करट अफेर बहुत सारी मुसीबितیں जहलना पड़ता है ऐसा लगता है कि गड़ित बहुत गटीन है उन्ही लोगों के लिए एक लास है कि उन्हें लगने लगे कि गड़ित बहुत आफान है जी हां बिल्कुल गड़ित बहुत आसान है और अगर अभी तक आपने PBRS Study को नहीं सब्सक्राइब किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गए है सब्सक्राइब कर लिजिएगा नहीं तो आप YouTube में सर्च कर सकते हैं अगर आप ये वीडियो मैध आसान है पर देख रहे हैं तो PBRS Study को सब्सक्राइब करें और अगर PBRS Study को सब्सक्राइब किया है उस पर चैनल पर देख रहे हैं तो मैध आफान है चैनल को सब्सक्राइब कर नहीं चले टापिक शुरू करते हैं एक काई 70 किलो मेटर परति घंटे की चाल से चल कर तीन घंटे में परियाग राज से सुल्तानपूर पहुंचती है तो सुल्तानपूर और परियाग राज के बीच की दूरी बताना है आपकी जनकरी के लिए बता दो सुल्तानपूर हमारा होंटाउन है ओके ठीक तो कैसे कर देखे एक फर्मूला होता है जो कि आपको रट लेना है उसके बाद आपको कुछ भी नहीं याद करना है चाल बराबर दूरी बटा समय इसी को आपको याद कर लेना है बस चाल को इस पीड होती है इसलिए यस से दिखाते हैं दूरी मतलब डी समय मतलब टी यहनि किसे सार्ड में बोले तो माइक्रो फाम में आप यसी को डी यह पांटी याद कर सकते हैं ठीक है बाद समन में आई अब जो जो दिया गया इसी में रख देंगे सारा उत्तर आपके सामने आ जाएगा दूद का दूद पानी का पानी आपके सामने ध्यान दिजिएगा कार 70 किलोमेटर प कार्या दिजिएगा निच्छे दिख रहा है ना नहीं दिखेगा तruck भी बतादिजिएगा बिल्कुल वैँ यह झाल दिएगा सत्तर तो आम ने रख दिए चाल की नीचे सत्तर दूरी जो मूरी तो बताना है तो दूरी को क्या लिखेंगे मिर्णियुण दुपी लिखेंगे संवे तीन गं déjà तीन गंटे में पहुँच रही है तियों कपे तीन गंटे इसी को हल करना है संवे तूरी और इसी को हल करना है तूरी तूरी बंगा करेंगे तीन का साथ में गुड़ा कर दो 210 क्या आ गया किलो मीटर यानि कि पर्याग राज से सुल्तानपूर के बीच की दूरी कितना है 210 किलो मीटर जो की ज़्यादा है न रियल में दूरी मांतर 120 या फिर हां लगबग में सम्थिंग 120 किलो मीटर है तो इससे नहीं मतलब है यहाँ प नाइथ में है टेंथ में है रिल्वकी एक्जाम में जा रहे हैं चाहे तो आप किसी दूसरे परिक्षा में जा रहे हैं तो इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट कोईश्चन ध्यान से देखिएगा और लाइन पर बने रहिएगा इसी सिलसिले में अगला सवाल आपके सामने आ चुका जिसके आप्षन भी आपको दिख रहे हैं और जल्दी से आपको कमेंट कर देना है फट से आगे बढ़ना है राइट अंसर आ गया आगे चलू जहान दिजिएगा एक साइकल 30 किलोमेटर करती घंटे की कुछ गणबड हो रहा है है ना एक साइकल 30 किलोमेटर की दूरी को दो घंटे में तैं करती है पूरा करती है तो साइकल की चाल गयाद कीजिए साइकल है भाई बहुत सी तेजी साइकल चलती है रेंजर माडल की न देखते होंगे आप लोग तो वो सब 40 की स्पीड में वैसे भी चलती है तो ये तो 30 किलो मेटर की दूरी को तैं कर रहे हैं दो घंटे में बहुत दीरे चल दे लग रहा है पुरानी है कितने दिर में पूरा करती है दो घंटे में तो साइकल की चाल निकालना है आपको सिंपल में ये सूत्र लिखना है जो हमने आपको रटाया था चाल बराबर दूरी बटा समय जो जो दिया रख देना है 30 किलो मेटर की दूरी यानि कि 30 किलो मेटर दिया है समय दिया है दो गंटे चाल तो हमें निकालना ही था कि तो बिल्कुल सीधा फिदा है तो चाल बराबर का हो जाए ये बंदरा आजाएगा ना यानि कितना हो गया पंदरा ऐसे नहीं पंदरा किलो मीटर प्रती गंटे की चाल से साइकल भग रही है हो गया ना अगला सवाल में चलूँ द्यान दीजिएगा और हाँ अगर अभी तक आपने क्लास को लाइक नहीं किया तो किरपया तूरंत करें देर ना करें इसी सिलसले में आपका कोईशन नमपर अगला आपके सामने आ चुका है ध्यान दीजिएगा एक साइकल 130 के दूरी को दो गटे में पूरा करती है जो 30 था नख few 130 हो गया अब आप लोग बताए कितना चाल होगी उसकी साइकल की कितना साइकल की चाल होगी अरे भाई और नहीं सूत लगा देना सिंपल में चाल बराबर दूरी बटा समय दूरी कितना है 130 किलोमेटर समय दो घंटे काट दीजिए 65 किलोमेटर पर दी घंटा चाल है साइकल की अब बता ही साइकल 65-70 की स्पीड में जाएगी साइकल तो इंडिया की साइकल नहीं चलेगी इतना तेज बाखी के हो सकता पड़ोशी देश की चलने लगी फिर भी लेकिन इसका जो उत्तर होगो 65 होगा अगले सवाल में चलते हैं ध्यान दिजिएगा समझ कैसा भी लोग ना आज की क्लास बहुत बढ़ी ना करते हुए हैं पर समाप्त करते हैं अगर आपको कोई सवाल करना है या फिर इस क्लास को हर दिन देखना ह है रेगुलर इफी तरह फे तो आप हमें वार्टसप करें साथ तानबे तिरानबे अटालीस चौरासी अटालीस मैं आज कुमारे दुबंसी फिर अगली क्लास में आपसे मिलूंगा धन्यवाद